प्रेग्नेंट होने के लिए महिलाओं के शरीर में प्रोजेस्ट्रॉन हार्मोन का लेवल ठीक होना चाहिए, क्योंकि अगर प्रोजेस्ट्रॉन हार्मोन का लेवल आपके शरीर में प्रॉपर मात्रा में नहीं है तो आपको कंसीव करने में दिक्कत आ सकती है। इसीलिए आप इन जरूरी न्यूट्रिशंस का सेवन करके अपनी बॉडी में प्रोजेस्ट्रॉन हार्मोन का लेवल भी बढ़ा सकती हैं, जिससे कि आप जल्दी से जल्दी प्रेगनेंसी भी कंसीव कर पाएंगी। नमस्कार दोस्तों, मैं खुशबू तोमर एक बार फिर से स्वागत करती हूं आपका प्रेगनेंसी से रिलेटेड एक और नई वीडियो में, जहां पर आज का वीडियो एक बार फिर से उन महिलाओं के लिए बहुत ही ज्यादा यूजफुल होने वाला है जो अभी हाल ही में प्रेगनेंसी प्लान कर रही हैं। लेकिन फ्रेंड्स, कई बार क्या होता है कि कई सारे कपल्स में, जैसे महिला और पुरुष दोनों में भी किसी भी तरह का कोई भी हेल्थ इश्यू नहीं है, किसी भी तरह की कोई भी कमी नहीं है, यानी कि महिला में एग की क्वालिटी काफ़ी अच्छी है, पुरुषों में स्पर्म काउंट भी काफ़ी अच्छी है, किसी भी तरह की दिक्कत ना होने के बावजूद भी पीरियड्स आने से पहले महिलाओं को प्रेगनेंसी के सिम्टम्स तो फील होते हैं, लेकिन आखिर में उनके पीरियड्स आ जाते हैं। उन्हें समझ में ही नहीं आता कि ऐसा क्यों हो रहा है, हमें तो प्रेगनेंसी के सिम्टम्स फील हो रहे थे लेकिन हमें कंसीव क्यों नहीं हुआ। वही कई सारी महिलाएं ऐसी भी हैं जिनके पीरियड्स चार से पाँच दिन मिस भी हो जाते हैं, लेकिन उसके बाद फिर से उनके पीरियड्स आ जाते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर ये समस्या आपके साथ भी हो रही है जिसकी वजह से आप प्रेगनेंसी कंसीव नहीं कर पा रहे हैं, तो इसके पीछे सबसे जरूरी जो कारण है वो ये है कि जिन महिलाओं के शरीर में प्रोजेस्ट्रॉन हार्मोन की कमी है या फिर प्रॉपर मात्रा में प्रोजेस्ट्रॉन हार्मोन नहीं बन रहा है, तो ऐसी कंडीशन में क्या है कि आपको प्रेगनेंसी कंसीव करने में दिक्कत आ सकती है। ऐसा महिला के साथ ही नहीं, पुरुष के साथ भी हो सकता है। महिला और पुरुष दोनों में ही प्रोजेस्ट्रॉन हार्मोन प्रॉपर मात्रा में होना चाहिए। इसके लिए क्या है कि आपको अपनी डाइट में कुछ चीजों को शामिल करना है, आपको अपने खान पान में थोड़ा सा बदलाव करना है, जिससे क्या है कि आपके शरीर में प्रोजेस्ट्रॉन हार्मोन का लेवल प्रॉपर मात्रा में हो जाएगा और आप प्रेगनेंसी कंसीव कर पाएंगे। अगर आपको हार्मोन्स इनबैलेंस की समस्या हो रही है, यानी कि अचानक से आपके जो हार्मोन्स हैं वो डिस्टर्ब हो जाते हैं, प्रेगनेंसी के सिम्टम्स फील हो रहे थे लेकिन प्रेगनेंसी नहीं हुई, इसका मतलब है आपके हार्मोन्स अचानक से डिस्टर्ब हो गए हैं। इसमें आप क्या कमी है, आपने क्या गलती की है जिसकी वजह से आपके हार्मोन्स डिस्टर्ब हो रहे हैं, इन सारी बातों को अगर आप जानना चाहते हैं तो वीडियो को पूरा जरूर देखिए, क्योंकि ये वीडियो आपके लिए काफी यूजफुल होने वाला है। अगर ये इन्फॉर्मेशन यूजफुल लगती है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। तो चलिए फ्रेंड्स, बिना देरी किए हुए फटाफट से वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, महिला और पुरुष दोनों में ही एस्ट्रोजन, प्रोजेस्ट्रॉन, एचसीजी ये सारे हार्मोन्स बनते हैं, लेकिन महिलाओं में प्रोजेस्ट्रॉन हार्मोन का बनना उनके प्री मेनोपोज या मेनोपोज, प्रेगनेंसी कंसीव, इन सारी चीजों को लेकर जुड़ा हुआ होता है। अगर आपको प्रेगनेंसी कंसीव करने में दिक्कत आ रही है या फिर आप जल्दी प्रेग्नेंट होना चाहती हैं तो इसके लिए आपकी बॉडी में प्रोजेस्ट्रॉन हार्मोन का लेवल काफी अच्छी मात्रा में होना चाहिए, क्योंकि अगर आपकी बॉडी के हार्मोन्स इनबैलेंस है तो भी आप प्रेगनेंसी कंसीव नहीं कर पाओगे।
क्योंकि
फ्रेंड्स, जिन महिलाओं में प्रोजेस्टेरोन हार्मोन की कमी होती है या फिर प्रॉपर मात्रा में ये हार्मोन नहीं बनता है तो वो प्रेगनेंसी तो कंसीव कर लेती हैं, लेकिन शुरुआती प्रेगनेंसी में उनका मिसकैरेज हो जाता है और ऐसा होने के तुरंत बाद ही उनमें infertility की समस्या बढ़ जाती है, यूट्राइन ब्लीडिंग शुरू हो जाती है, इरेगुलर पीरियड्स की प्रॉब्लम शुरू हो जाती है, पीरियड्स के दौरान स्पॉटिंग होना, बहुत ज़्यादा हैवी ब्लीडिंग होना, ब्लीडिंग के साथ क्लॉट्स आना, ये सारी समस्याएं आपको हो सकती हैं अगर आपकी बॉडी में प्रोजेस्टेरोन हार्मोन की कमी हो रही है तो। इसके अलावा प्रोजेस्टेरोन हार्मोन की कमी होने से महिला और पुरुष दोनों में ही यौन इच्छा कम हो जाती है, यानी कि उनका रिलेशन बनाने का मन कम करता है, इसी वजह से प्रेगनेंसी कंसीव नहीं हो पाती। दूसरा, तेजी से वजन बढ़ने लग जाता है और ये सारी समस्याएं आपके infertility होने का संकेत होती है और इस वजह से आप प्रेगनेंसी कंसीव नहीं कर पाते हो। अब जानते हैं महिला के शरीर में प्रोजेस्टेरोन हार्मोन का लेवल नेचुरली कैसे बढ़ाएं। तो देखिए फ्रेंड्स, अगर आप अपनी बॉडी में प्रोजेस्टेरोन हार्मोन का लेवल बढ़ाना चाहती हैं तो मैं भी आपको सजेस्ट करूंगी कि आपको डॉक्टर के पास जाना चाहिए, उनसे सलाह लेनी चाहिए। लेकिन अगर आप डॉक्टर के पास जाती हैं तो वो आपको कुछ मेडिसिन देंगे, आपकी कुछ थेरेपी करेंगे, आपको कुछ सिंथेटिक चीज़ें बताएंगे जिनकी मदद से क्या है कि आपके हार्मोन्स तो बैलेंस हो जाएंगे, लेकिन आगे चलकर महिलाओं में इन सारी चीज़ों से महिलाओं में ब्रेस्ट कैंसर का खतरा बढ़ जाता है। तो देखिए, अगर आप नेचुरली अपनी बॉडी में प्रोजेस्टेरोन हार्मोन का लेवल बढ़ाना चाहती हैं, इसके लिए आपको कुछ एक काम करनी है, यानी कि अपनी लाइफ स्टाइल में थोड़ा सा बदलाव करना है और बस देखिए कि एक से दो महीने के अंदर आपके हार्मोन्स बैलेंस हो जाएंगे और आप प्रेगनेंसी भी कंसीव कर पाओगे। सबसे पहली बात, स्ट्रेस को कम करें। जी हाँ, प्रेग्नेंट होने के लिए केवल महिला ही नहीं पुरुष भी जिम्मेदार होता है। इसीलिए अगर आप जल्दी से जल्दी प्रेग्नेंट होना चाहते हैं या फिर आपको प्रेगनेंसी कंसीव करने में दिक्कत आ रही है तो सबसे पहले आप ये बात समझिए कि कहीं आपको या आपके पार्टनर को बहुत ज़्यादा स्ट्रेस तो नहीं रह रहा, क्योंकि बहुत ज़्यादा स्ट्रेस रहने से क्या होता है कि महिला और पुरुष दोनों की ही बॉडी में हार्मोन्स डिस्टर्ब हो जाती हैं और ज़्यादा स्ट्रेस रहने से महिला और पुरुष दोनों के ही शरीर में एड्रेनालाईन और कॉर्टिसोल हार्मोन रिलीज होने लग जाता है, जिससे क्या है कि उनके शरीर में प्रॉपर मात्रा में प्रोजेस्टेरोन हार्मोन की मात्रा नहीं पहुंच पाती या फिर नहीं बन पाता और इसी वजह से महिला और पुरुष दोनों में ही प्रजनन क्षमता कमजोर हो जाती है और आप प्रेगनेंसी कंसीव नहीं कर पाते हैं। तो फ्रेंड्स, अपनी बॉडी में प्रोजेस्टेरोन हार्मोन का लेवल बढ़ाने के लिए सबसे पहले क्या है कि आपको अपनी लाइफ से स्ट्रेस को दूर कर देना है। आप चाहें तो इसके लिए कुछ एक महीने के लिए आप घर से बाहर भी जा सकते हैं, यानी कि एक क्वालिटी टाइम अपने पार्टनर के साथ स्पेंड कीजिए, अपने पार्टनर के साथ थोड़ा सा प्राइवेसी बनाएं, जिससे कि आप साथ में जैसे कि कुछ टाइम स्पेंड करें, घूमने के लिए जाएं, जब भी आप वॉक करने के लिए जाती हैं अपने पार्टनर को साथ लेकर जाएं। अगर आप ऐसा करती हैं तो इससे क्या होता है कि एक तो आप हस्बैंड वाइफ में बॉन्डिंग अच्छी बनेगी, दूसरा आप दोनों के जो हार्मोन्स हैं वो भी काफ़ी हद तक बैलेंस हो जाएंगे।
अगर आप प्रेगनेंसी कंसीव करना चाहते हैं तो प्रेगनेंसी कंसीव करने के लिए महिला और पुरुष दोनों के शरीर में के रूप में फैट की जरूरत पड़ती है और इसी से क्या होता है कि महिलाओं के शरीर में प्रोजेस्टेरोन हार्मोन का लेवल अच्छी मात्रा में बढ़ने लग जाता है।
कोलेस्ट्रॉल ही
इसीलिए फ्रेंड्स, अगर आप जल्दी से जल्दी प्रेग्नेंट होना चाहती हैं या फिर आपकी बॉडी में जो हार्मोन्स इनबैलेंस हो रहे हैं उनको आप बैलेंस करना चाहती हैं तो आप अपनी डाइट में कोलेस्ट्रॉल फैट को बढ़ा दीजिए, यानी कि अपनी डाइट में थोड़ी सी फैटी वाली चीजें खाना शुरू कर दीजिए। इससे क्या है कि आपकी बॉडी में प्रोजेस्टेरोन हार्मोन का लेवल बढ़ेगा और आपके शरीर में जो infertility की समस्या बढ़ रही है वो भी धीरे-धीरे करके कम हो जाएगी और आप प्रेगनेंसी कंसीव कर पाएंगे। यानी फैट बढ़ाने के लिए आपको क्या चीजें खानी है, इसके लिए क्या है कि आपको अपनी डाइट में नॉन वेज, फैटी फिश या फिर नारियल के तेल में चीजों का सेवन कीजिए। इससे क्या है कि आपके शरीर में फैट बढ़ेगा और प्रोजेस्टेरोन हार्मोन का लेवल भी बढ़ जाएगा। तीसरी बात, जिंक और मैग्नीशियम। महिला और पुरुष दोनों के ही शरीर में प्रोजेस्टेरोन हार्मोन के लेवल को सही मात्रा में बनाए रखने के लिए उनकी बॉडी में जिंक का प्रॉपर मात्रा में होना बहुत जरूरी है।
क्योंकि
जिंक जो होता है वो महिला और पुरुष दोनों में ही प्रजनन क्षमता को बढ़ाता है।
इस
इसके साथ ही जिंक जो होता है वो मिनरल पिट्यूटरी ग्रंथि से एफएसएच हार्मोन को रिलीज करता है।
जिस
इससे महिलाओं में अगर ओवुलेशन की प्रोसेस ठीक से नहीं हो रही है, यानी कि ओवुलेशन कम समय के लिए होता है या प्रॉपर मात्रा में एग नहीं बनती है, वो समस्या जो होती है वो भी ठीक हो जाती है, आपको प्रेगनेंसी कंसीव करने में भी दिक्कत नहीं आती।
और
इसीलिए जिंक को लेने के लिए आपको अपनी डाइट में रेड मीट और डार्क चॉकलेट को शामिल कर लेना है। इन चीज़ों का अगर आप एक प्रॉपर मात्रा में लेती रहती हैं तो इससे क्या आपकी बॉडी में जिंक प्रॉपर मात्रा में पहुंचेगा और आप infertility की जो शिकार हो रही हैं उसमें भी कमी आ जाएगी। इसके साथ ही आपको अपने डाइट में मैग्नीशियम युक्त चीजों का सेवन भी करना है, क्योंकि मैग्नीशियम युक्त चीजें जो होती हैं ये महिलाओं के शरीर में प्रोजेस्टेरोन हार्मोन के लेवल को काफी हद तक बढ़ा देती हैं। काले बीन्स, पालक, साबुत अनाज और सूखे मेवों का सेवन कर सकती हैं। इन सारी चीजों का अगर आप एक से दो महीने तक सेवन करती हैं तो आप समझ लीजिए कि आपको प्रेगनेंसी कंसीव हंड्रेड परसेंट हो ही जाएगी। चौथी चीज है विटामिन सी और विटामिन ई। महिला और पुरुष दोनों में ही fertility को बढ़ाने के लिए उनकी बॉडी में विटामिन सी का होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। कई बार क्या है कि अगर आप विटामिन सी युक्त चीज़ों का सेवन कम करते हैं तो इससे क्या है कि आपके शरीर में infertility की समस्या बढ़ जाती है, क्योंकि महिलाओं के शरीर में ओवुलेशन से पहले एस्कॉर्बिक एसिड बढ़ जाता है, ओवुलेशन को बेहतर बनाता है, यानी कि अच्छे तरीके से आपका ओवुलेशन हो जाता है।
जो कि इसीलिए
अपने शरीर में विटामिन सी की मात्रा को बढ़ाने के लिए आपको अपनी डाइट में ब्रोकली, सेब, संतरा, नींबू, हरी पत्तेदार सब्जियां, इन सारी चीजों का सेवन लगातार करना है।
इस
इसके साथ ही विटामिन ई जो होता है वो महिलाओं में उनकी एग की क्वालिटी को काफी बेहतर बनाता है, इसीलिए महिलाओं को विटामिन ई युक्त चीजों का सेवन ज्यादा करना चाहिए। इसके लिए आप सूखे मेवे, सूरजमुखी के बीज और जैतून का तेल, इन चीजों का अगर लगातार सेवन करती हैं तो इससे भी क्या है कि महिलाओं में बांझपन की जो समस्या बढ़ रही है वो भी कम हो जाती है और आपको प्रेग्नेंट होने में भी काफी मदद मिलती है। उम्मीद करती हूँ ये वीडियो देखने के बाद प्रेगनेंसी कंसीव करने में आपको काफी मदद मिलने वाली है। अगर वीडियो यूजफुल लगता है, वीडियो को लाइक करें और इससे रिलेटेड कोई भी सवाल अगर आपके मन में है तो मुझे कमेंट में जरूर पूछिए। साथ ही अपने फ्रेंड्स और रिलेटिव्स के साथ वीडियो को शेयर करना ना भूलें। और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। तो चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट टाइम, तब तक के लिए धन्यवाद।